नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल bhakti gyan में। दोस्तों, एक बार की बात है, एक भंवरे की मित्रता एक गोबर में रहने वाले गोबरी कीड़े से हो गई। एक दिन गोबरी कीड़े ने भंवरे से कहा, भाई तुम ना मेरे सबसे अच्छे मित्र हो, इसलिए मैं तुम्हें अपने घर भोजन के लिए बुलाना चाहता हूँ। भंवरे ने कहा, ठीक है, मैं आ जाऊँगा। वो भंवरा अगले ही दिन गोबरी कीड़े के यहाँ खाने पर पहुँचा। खाने पर से वापस जाने के बाद भंवरा सोचने लगा कि मैंने बुरे का साथ किया, इसलिए मुझे गोबर खाना पड़ा। इस बार भंवरे ने गोबरी कीड़े को कहा कि दोस्त, कल तुम मेरे यहाँ खाने पर आओ। गोबरी कीड़ा भी मान गया। अगले दिन जब कीड़ा भंवरे के यहाँ पहुँचा तो भंवरे ने कीड़े को उठाकर एक गुलाब के फूल पर बिठा दिया। फिर उस गोबर के कीड़े ने जिंदगी में पहली बार परागरस पिया। जब इसके लिए वह कीड़ा अपने मित्र का धन्यवाद कर ही रहा था कि एक मंदिर का पुजारी आया और उसी गुलाब के फूल को तोड़कर ले गया जिस पर वो गोबरी कीड़ा बैठा था। पुजारी जी ने उस फूल को ठाकुर जी के चरणों में चढ़ा दिया। गोबरी कीड़े को ठाकुर जी के दर्शन हुए और ठाकुर जी के चरणों में बैठने का परम सौभाग्य भी मिला। शाम को पुजारी जी ने सारे फूल इकट्ठे किए और गंगा जी में छोड़ दिए। अब कीड़ा अपने भाग्य पर हैरान था। इतने में भंवरा उड़ता हुआ कीड़े के पास आया। भंवरे ने पूछा, मित्र तुम्हारा क्या हाल है? कीड़े ने कहा, भाई मेरी तो जन्म जन्म के पापों से मुक्ति हो गई है। ये सब अच्छी संगत का ही फल है। दोस्तों, कोई भी नहीं जानता कि हम इस जीवन के सफ़र में एक दूसरे से क्यों मिलते हैं। सबके साथ तो हमारा रक्त संबंध नहीं हो सकता, इसलिए कुछ लोगों के साथ मिलाकर ईश्वर हमें अद्भुत रिश्तों में बांध देता है। हमें उन रिश्तों को हमेशा संजोकर ही रखना चाहिए। दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की ये कहानी? ऐसी और नई कहानियों के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।